Hello Kids, Welcome to EDU Aero Class. आज हम इस वीडियो में A और N का यूज़ करना सीखेंगे. क्या आप जानते हो A और N का यूज़ कब किया जाता है? A और N कब यूज़ किया जाता है जब हम किसी सिंगल आपजेक्ट के बारे में बात कर रहे होते हैं. जैसे एक आम, एक कुरसी, एक मेज, एक तस्वीर. आओ बच्चो आज की क्लास शुरू करते हैं. सबसे पहले कौन बताएगा इंग्लिश एल्फाबेट में कितने लेटर्स होते हैं? सोचो, yes, 26 लेटर्स. There are 26 लेटर्स in the English एल्फाबेट. और वोवल्स तो सबको पता है ना? जानते हो वोवल्स के बारे में? कितने होते हैं वोवल्स? Yes, five. A, E, I, O, U. Repeat once again. A, E, I, O, U. And जो बाकी लेटर्स बचे, वो क्या होते हैं? So, there are 21 consonants and 5 वोवल्स in English एल्फाबेट. English के ऐसे वोवल्स जो किसी वोवल्स से स्टार्ट होते हैं, जैसे बुक, मैंगो, चेयर. उनसे पहले हम A लगाते हैं. और इंग्लिश के ऐसे वोवल्स जो किसी वोवल्स से स्टार्ट होते हैं, उससे पहले हम N लगाते हैं. बच्चों हमने अब तक क्या सीखा? एक बार रिपीट करते हैं. There are 26 letters in the English alphabet. Of these, A, E, I, O, U are vowels and the rest are consonants. We use A before words that begin with a consonant. And we use N before words that begin with a vowel. आईए बच्चों, अब कुछ object की pictures के साथ सीखेंगे. आपको सबसे पहले क्या दिखाई दे रहा है? Yes, एक arm. किसकी picture है? Mango. And how many mangoes are there? One. Only one? तो जब हम किसी single object के बारे में बात कर रहे होते हैं, तो या तो हम A लगाते हैं, या हम N लगाते हैं. तो अब आप यहाँ पर क्या लगाएंगे? A या N? A mango या N mango? अब आप सोचिए, मैंने आपको क्या बताया था? जो words, consonant से start होते हैं, उनसे पहले हम A लगाते हैं. और mango किसे start होता है? M से. और M क्या है? Consonant. So, we use A before the mango. So, here is a mango. Next picture is bag. What is this? Bag. And how many bags are there? One bag. So, we use A और N. तो आप बताओ जल्दी जल्दी कि bag किसे start होता है? B से. And B क्या है? Yes, consonant. So, we use A before the bag. A bag. Next is क्या है? जल्दी जल्दी बोलो. Yes, हाती. Elephant. And elephant किसे start होता है? E से. Yes. And E क्या है हमारा वोवल? And जो word वोवल से start होता है, उससे पहले हम क्या लगाते हैं? A, N, N. कितने elephant हैं आपर? One elephant है न? तो हम लगाएंगे an elephant. Next picture is, क्या दिखाई दे रहा है? Orange. And orange किसे start होता है? O से. And O is a vowel. So, we use N before orange. कितने orange हैं? One orange है न? तो इसलिए an orange. Hmm. आप देखते हैं, next picture किसकी आती है? वाओ! Umbrella. And umbrella किसे start होता है? U से. And U is a vowel. So, we use N before the umbrella. एक umbrella है न? तो हम क्या बोलेंगे? An umbrella. चलो बच्चे, अब easy trick बताती हूँ. हम यह भूल जाते हैं कि consonant और इत्ते सारे consonant होते हैं. अब हम यह देखेंगे. अब चलिए पहले कोई picture लेते हैं. Hmm. क्या है यह? Tree. Okay. तो वोबल्स तो याद रखना असान होता है न? Only five होते हैं. कौन-कौन से होते हैं? A, E, I, O, U. तो चलिए देखते हैं. Tree किससे start होता है? A से start हो रहा है? No. E से start हो रहा है? No. I से start हो रहा है? No. O से? No. U से? No. तो वोबल्स से तो start हो यह नहीं रहा? तो इसलिए हम इसके पहले क्या लगाएंगे? A. So, क्योंकि एक tree है न? तो इसलिए a tree. So, kids, हम यह देख लेंगे कोई भी word किसी वोबल्स से start हो रहा है या नहीं? अगर वोबल्स से start हो रहा है तो हम N लगाएंगे और वोबल्स से start नहीं हो रहा है तो हम A लगाएंगे चलिए, अब मेरे साथ कुछ object के साथ practice करते हैं अब हम यहाँ पर कुछ objects लेते हैं देखिए First is cat So, what we use? A cat Next is Jug वोबल्स से start हो रहा है? No. So, what we use? A A jug एक book तो बुक किसे start होता है? बोबल से start होता है? No. So, a book Next is Tap A tap A man A woman A boy A girl यह सारे words वोबल्स से start नहीं होते हैं इसलिए हम इनसे पहले A लगाते हैं A desk A desk A foot A wall A zoo और हम A ही क्यों लगा रहे हैं? याद रखना बच्चों क्योंकि यह सारे objects एक-एक हैं हमारे पास एक बिल्डी, एक जग, एक बुक, एक टैप, एक man, एक woman आईए अब कुछ वोबल्स वारे words रिखते हैं X So, यह word X वोबल से start हो रहा है तो हम इसके पहले क्या use करेंगे? N N X Ear वोबल से start हो रहा है E E से start हो रहा है न? So, we use N N Ear और यह सारे चीज़े एक-एक हैं यह ध्यान रखना So, इसलिए हम A use करते हैं यह N use करते हैं Next is Egg An egg An eye इस सारे words ध्यान रखना वोबल से start हो रहे हैं तो इसलिए हम इन से पहले N use कर रहे हैं Next is Arm An arm An ant An ink pot An owl An arrow An elbow An engine चलिए बच्चों अब जल्दी से एक paper pen निकाल लीजे मैं आपको कुछ objects दिखाऊंगी आपको अपनी copy में लिखना है कि उससे पहले हम N use करेंगे या A use करेंगे ओके बच्चों इस worksheet के लिए आपको मैं एक मिनट देती हूँ और जिस बच्चे का सबसे पहले complete हो जाए वो please comment box में okay लिख दे हम अपनी मम्मा को बोलेंगे मम्मा मेरा हो गया please okay लिख दो जिसका सबसे पहले okay आएगा वो first होगा तो शुरू करें and your time starts now चलिए मैं आपकी help करती हूँ first is apple apple किसे start हो रहा है वोबल से next is kite kite किसे start हो रहा है consonant से next is owl owl किसे start हो रहा है वोबल से ऐसे ही ball बी से next umbrella monkey egg got do fast kids yes time up now let's see the solutions हब आप अपनी worksheet चेक करो आपने क्या सही लिखा और क्या गलत कितने सही किये और कितने wrong अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा और हाँ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जुरू कीजिएगा चैनल को सब्स्राइब करना भी मत भूलें झाल जब रए्जड वीडियो प्लम मत भूलें झाल जाइक के साथ